I've been all over the world, लेकिन मैं कश्मीर कभी नहीं गया, और बहुत सारे मौके भी मिले, बहुत सारे मौके आए, दोस्तों ने बुलाया, बट मैं कश्मीर कभी नहीं गया, क्योंकि Bollywood के बादशा शाहरुक खान एक ऐसे आक्टर है, जिसकी popularity के चर्चे पूरी दुनिया में है दुनिया में शायद बहुत कम ही ऐसी जगह होंगी, जहां शारुक खान ना गए हो, देश विदेश में शारुक खान को एक special guest के तौर पर बुलाया जाता है दुबई ने तो किंग खान को अपना brand ambassador बनाया हुआ है, और इसलिए शारुक खान का दुबई में रहना, घूमना, खाना, पीना, सब मुफ्त है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हो कि एक जगह ऐसी भी है, जहां शारुक खान ने कभी ना जाने का फैसला किया था और वो जगह कोई विदेश में नहीं, बलकि अपने देश भारत की सबसे खुबसूरत जगह कश्मीर है वैसे तो शारुक खान के लिए किसी भी जगह जाना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन शारुक ने कभी कश्मीर ना जाने का फैसला किया था और इसके पीछे शारुक की एक emotional कहानी है जब शारुक खान के बीसी में guest के तोर पर अपनी फिल्म जब तक है जान का promotion करने आये थे तो उन्होंने अमिताब बच्चन के सामने खुद इस बात का खुलासा किया था शारुक खान ने के बीसी में बताया कि मेरे पिता मुझसे कहते थे कि दुनिया में तुम कहीं भी अकेले गूम लेना लेकिन कश्मीर अकेले मत जाना कश्मीर तुम मेरे साथ ही जाना मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा लेकिन दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि शाहरुक खान के पिता बच्चपन में ही उन्हें छोड़कर इस दुनिया से चले गए थे और उनका शाहरुक को लेकर कश्मीर जाने का सपना सपना ही रह गया था शाहरुक खान को पहली बार यश चोपड़ा कश्मीर लेकर गए थे और वो भी इसलिए क्योंकि शाहरुक की फिल्म जब तक है जान की शूटिक कश्मीर में हुई थी शाहरुक खान यश चोपड़ा को अपने पिता समान मानते थे इसलिए किंग خان उनके कहने से तब पहली बार कश्मीर गए थे इससे पहले शाहरुख के फ्रेंद्स, उनके रेलेटिव्स और उनकी फैमिली सब कश्मीर गूँद चुके थे अपने पिता के प्रती शाहरुख के इस पियार और सम्मान के बारे में आपकी क्या राय है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना